जय श्री राम। साथियों, आज हम बात करेंगे कि चौदह साल तक लक्ष्मण ने नहीं किए ये तीन काम, तभी कर पाए मेघनाद का वध। साथियों, ऋषि अगस्त मुनि ऐसा क्यों कहा कि भगवान श्री राम और लक्ष्मण के अगाध प्रेम को तो सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक बार भगवान राम के मन में अपने अनुज को लेकर शंका उठी। वह भी तब जब ऋषि अगस्त ने कहा कि रावण के पुत्र इंद्रजीत को स्वयं राम भी नहीं मार सकता था, उन्हें तो केवल लक्ष्मण ही मार सकता था। आइए जानते हैं ऋषि अगस्त मुनि ने ऐसा क्यों कहा। कथा मिलती है कि एक बार अगस्त मुनि अयोध्या आए और लंका युद्ध का प्रसंग छिड़ गया। तभी राम जी ने बताया कि किस तरह उन्होंने रावण और कुंभकर्ण जैसे वीरों का वध किया और अनुज लक्ष्मण ने इंद्रजीत और अतिकाय जैसे शक्तिशाली असुरों को मारा। तभी अगस्त मुनि बोले कि इसमें कोई संशय नहीं कि रावण और कुंभकर्ण प्रचंड वीर थे, लेकिन सबसे बड़ा वीर इंद्रजीत मेघनाद था। उसने इंद्र से अंतरिक्ष में युद्ध किया और बांधकर उसे लंका लेकर गया। ब्रह्मा जी ने जब इंद्रजीत से दान के रूप में इंद्र को मांगा, तब वह मुक्त हुए। लक्ष्मण ने उसका वध किया और केवल वही उसका संहार कर सकते थे। अगस्त मुनि के मुंह से लक्ष्मण की वीरता की प्रशंसा सुनकर राम प्रसन्न तो बहुत हुए, लेकिन अचंभित भी हुए कि ऐसा क्या था कि लक्ष्मण ही उन्हें मार सकता था। यह जिज्ञासा उन्होंने अगस्त मुनि के सामने जाहिर की। तब तब अगस्त मुनि ने कहा कि प्रभु, इंद्रजीत को वरदान था कि उसका वध वही कर सकता था जो चौदह वर्षों तक न सोया हो, जिसने चौदह साल तक किसी स्त्री का मुख न देखा हो और जिसने चौदह साल तक भोजन न किया हो। श्री राम बोले, मैं वनवास काल में चौदह वर्षों तक नियमित रूप से लक्ष्मण के हिस्से का फल फूल देता रहा। उन्होंने कहा कि मैं सीता के साथ एक कुटी में रहता था, बगल की कुटी में लक्ष्मण थे, फिर सीता का मुख न देखा हो, ऐसा कैसे संभव है? अगस्त मुनि सारी बात समझकर मुस्कुराए। प्रभु से कुछ छिपा है भला? दरअसल सभी लोग सिर्फ श्री राम का गुणगान करते थे, लेकिन भगवान चाहते थे कि लक्ष्मण के तप और वीरता की चर्चा अयोध्या के घर घर में हो।
जिस प्रकार अगस्त मुनि ने कहा कि लक्ष्मण के अलावा कोई और इंद्रजीत को नहीं मार सकता था, ठीक उसी प्रकार उसके मारे जाने पर महाराज विभीषण ने भी श्री राम से कहा था कि उन्होंने कहा कि रावण के पुत्र इंद्रजीत का वध देवताओं के लिए भी संभव नहीं था, उसे तो केवल लक्ष्मण जी जैसा कोई महायोगी ही मार सकता था। अगस्त मुनि ने श्री राम से कहा कि क्यों न लक्ष्मण जी से पूछ लिया जाए। लक्ष्मण जी आए तो श्री राम जी ने कहा, लक्ष्मण, जो तुमसे पूछा जाए उसे सच सच बताना। प्रभु ने पूछा, हम तीनों चौदह वर्षों तक साथ रहे, फिर तुमने सीते का मुख कैसे नहीं देखा? फल दिए गए फिर भी अनाहारी कैसे रहे? और चौदह साल तक सोए नहीं, यह कैसे हुआ? तब लक्ष्मण जी ने कहा, भैया, जब हम भाभी को तलाशते ऋष्यमूक पर्वत पर गए तो सुग्रीव ने हमें उनके आभूषण दिखाकर पहचानने को कहा। आपको स्मरण होगा कि मैं उनके पैरों के आभूषण के अलावा कोई अन्य आभूषण नहीं पहचान पाया था, क्योंकि मैंने कभी भी उनके चरणों के ऊपर देखा ही नहीं। चौदह वर्ष नहीं सोने के बारे में लक्ष्मण ने कहा कि आप और माता एक कुटिया में सोते थे। मैं रात भर बाहर धनुष पर बाण चढ़ाए पहरेदारी में खड़ा रहता था। निंद्रा देवी ने मेरी आंखों पर पहरा करने की कोशिश की तो मैंने निंद्रा को अपने बाणों से बेच दिया। निंद्रा ने हार कर स्वीकार किया कि वह चौदह साल तक मुझे स्पर्श नहीं करेगा। लेकिन जब श्री राम का अयोध्या में राज्याभिषेक होगा और मैं उनके पीछे सेवक की तरह छत्र लिए खड़ा रहूंगा, तब वह मुझे घेरेगी। आपको याद होगा भैया, राज्याभिषेक के समय मेरे हाथ से छत्र गिर गया था। लक्ष्मण जी ने आगे बताया कि जब मैं जो फल फूल लाता था, आप उसके तीन भाग करते थे। एक भाग देकर आप मुझसे कहते थे, लक्ष्मण यह फल रख लो। आपने कभी फल खाने को नहीं कहा, फिर बिना आपकी आज्ञा से मैं उसे कैसे खाता? मैंने उन्हें संभाल कर रख दिया। सभी फल उसी कुटिया में अभी भी रखे होंगे। प्रभु के आदेश पर लक्ष्मण जी चित्रकूट की कुटिया में से वे सारे फलों की टोकरी लेकर आए और दरबार में रख दिया। फलों की गिनती हुई, लेकिन सात दिनों के फल नहीं थे। तब श्री राम तब श्री राम जी ने लक्ष्मण जी से पूछा, तुमने सात दिन का आहार लिया था क्या? श्री राम जी के पूछने पर लक्ष्मण जी ने सात दिनों के फल न होने का रहस्य बताया। उन्होंने बताया कि जिस दिन पिताश्री के स्वर्गवास होने की सूचना मिली, हम निराहारी रहे। इसके बाद जब रावण ने माता सीता का हरण किया, उस दिन भी हम निराहारी रहे।
उन्होंने कहा कि जिस दिन आप समुद्र की साधना कर उससे रास्ता मांग रहे थे, उस दिन भी हम निराहारी रहे। जब इंद्रजीत के नागपास में बंधकर दिन भर अचेत रहे, उस दिन भी हम निराहारी रहे। जिस दिन इंद्रजीत ने मायावी सीता का सिर काटा था, उस दिन भी हम शोक में थे। इसके अलावा जिस दिन रावण ने मुझे शक्ति मारी और जिस दिन आपने रावण का वध किया, इन सात दिनों में हम निराहारी रहे। लक्ष्मण जी भगवान राम से कहते हैं कि मैंने गुरु विश्वामित्र से एक अतिरिक्त विद्या का ज्ञान लिया था। इसके बिना अन्न ग्रहण किए भी व्यक्ति जीवित रह सकता था। उसी विद्या से मैंने अपनी भूख नियंत्रित कर की, की और इंद्रजीत मारा गया। यह सुनते ही प्रभु फिर से भाव विभोर हो उठे और लक्ष्मण जी को गले से लगा लिया। जय जय श्री राम।